हेलो एवरीवन, जैसा कि आप सभी को पता है कि JSSC CGL यानी कि झारखंड सचिवालय का नोटिफिकेशन आ गया है। 15 जनवरी से फॉर्म भरने का शुरू हो जाएगा। तो आप सभी स्टूडेंट अपनी तैयारी में लग गए होंगे। तो तैयारी को शुरू करने से पहले आपको इस एग्ज़ाम का पूरी प्रक्रिया पता होनी चाहिए। तो इस वीडियो में हम तैयारी से लेकर नियुक्ति तक की पूरी प्रक्रिया के बारे में जानेंगे। सबसे पहले हम शुरू करेंगे Exam Pattern से, जानेंगे कि इस एग्ज़ाम का पैटर्न कैसा है, क्या इसमें बदलाव हुआ है। उसके बाद हम इसके नए सिलेबस को देखेंगे और उसके बाद समझेंगे कि इस सिलेबस की तैयारी किस प्रकार से की जानी चाहिए, किस प्रकार से इफ़ेक्टिव तैयारी होगी जिससे सिलेक्शन का चांस बहुत हद तक बढ़ जाए और सिलेक्शन की संभावना पूरी हो जाए। तो हम सिलेबस को अच्छी तरह से समझेंगे, Exam Pattern को अच्छी तरह से समझेंगे और इसकी तैयारी से लेकर नियुक्ति तक की पूरी प्रक्रिया को समझेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो चलिए देखते हैं परीक्षा के स्वरूप यानी पैटर्न की। तो सबसे पहले आपको बता दें कि परीक्षा एक चरण में ली जाएगी, यानी कि एक स्टेज में परीक्षा ली जाएगी, जिसे मुख्य परीक्षा कहा गया है। यानी कि इसमें पीटी परीक्षा का प्रावधान नहीं है, डायरेक्ट मुख्य परीक्षा लिया जाएगा। परीक्षा बहुवैकल्पिक होगी, यानी कि एमसीक्यू प्रश्न देखने को मिलेगा आपको परीक्षा में। प्रत्येक सही उत्तर के लिए 3 अंक होंगे, जबकि अगर आप कोई प्रश्न गलती करते तो उसमें आपको 1 अंक एक्स्ट्रा काट लिया जाएगा। तो ये थी कुछ बेसिक पॉइंट जो आपको पता होना चाहिए। अगला बात है कि भाषा विषयों को छोड़कर अन्य विषयों के प्रश्न हिंदी और अंग्रेजी भाषा में होंगे, यानी कि क्वेश्चन पेपर इंग्लिश और हिंदी लैंग्वेज में होंगे, केवल लैंग्वेज पेपर को छोड़कर। तो ये कुछ थी बेसिक पॉइंट। चलिए कुछ और बेसिक पॉइंट पर नज़र डालते हैं। अगला है कि मुख्य परीक्षा 3 पत्र होंगे, यानी कि 3 पेपर होगा मुख्य परीक्षा में, कुल 3 पेपर होंगे मुख्य परीक्षा में। पेपर 1 जो कि 120 प्रश्न का होगा, पेपर 2 जो कि 100 प्रश्न का होगा, पेपर 3 जो कि 150 प्रश्न का होगा। तो मुख्य परीक्षा में कुल 3 पेपर होंगे। यह परीक्षा 3 पालियों में ली जाएगी, यानी कि 3 पेपर है तो 3 पाली में लिया जाएगा। प्रत्येक के लिए आपको 2 घंटे का समय मिलेगा, यानी कि तीनों पेपर के लिए आपको 2-2 घंटे के समय दिए जाएंगे और प्रत्येक प्रश्न 3 नंबर का होगा। अगर गलत करने पे आपका 1 मार्क्स काट लिया जाएगा। यहाँ पे आपको ध्यान देने वाला बात है कि पेपर 1 है, जो पेपर 1 होगा, प्रश्न पत्र 1 है, वह क्वालिफाइंग पेपर है, जिसमें आपको क्वालिफाई करने के लिए 30% अंक लाने अनिवार्य होंगे। अगर आप पेपर 1 क्वालिफाई कर जाते हैं तब आपका पेपर 2 और पेपर 3 की जांच की जाएगी, वरना आप उसी समय डिस्क्वालीफाई सा हो जाएंगे। तो पेपर 1 में आपको 30% अंक लाना अनिवार्य होगा। तो आगे देखते हैं, अब हर एक पेपर को डिटेल से देखते हुए उसके सिलेबस को समझते हैं।
सबसे पहले नज़र डालते हैं पेपर वन के सिलेबस की, जो कि भाषा ज्ञान इस पेपर का नाम है। इसमें आपका भाषा का ज्ञान के चेक हो गए। इसका दो पार्ट में हम डिवाइड कर सकते हैं, एक हिंदी भाषा के लिए और एक अंग्रेजी भाषा के लिए। यानी कि हिंदी लैंग्वेज से आपका सात प्रश्न होगा, यानी कि कुल 180 अंक का हिंदी लैंग्वेज से प्रश्न होगा, और अंग्रेजी भाषा से साठ प्रश्न होंगे, यानी कि इसमें भी कुल 180 नंबर का प्रश्न होगा। तो इस पेपर में आपको कुल 30% अंक लाने हैं, कुल 30% अंक लाने हैं। तो कितने अंक हो जाएंगे, यानी कि कुल 360 अंक हो गए, इसमें से आपको 30% अंक लाना है, तो टोटल हो जाएगा, यानी कि कुल 108 अंक आपको इसमें लाने होंगे। यानी कि कम से कम आपको 108 अंक इसमें ज़रूर लाने होंगे इस पेपर को क्वालिफाई करने के लिए, जिसमें कि आप 180 नंबर में भी 108 नंबर ला सकते हैं। केवल हिंदी भाषा को अगर आप अच्छे से देखिएगा तो इससे ही क्वालिफाई किया जा सकता है। तो आपको हिंदी भाषा से 180 नंबर का होगा एग्जाम, अंग्रेजी भाषा से 180 नंबर का होगा एग्जाम, जिसमें कि अनुच्छेद पर आधारित यानी कि पैसेज आधारित क्वेश्चन रहेगा, जो कि जिस 30 नंबर का 30 प्रश्न होंगे पैसेज आधारित क्वेश्चन पर, और 30 प्रश्न व्याकरण पर होंगे, यानी कि ग्रामर पर होंगे 30 प्रश्न। इसी तरह इंग्लिश में पैसेज पर 30 प्रश्न होंगे, 30 क्वेश्चन होगा, और इंग्लिश ग्रामर पर 30 क्वेश्चन होगा। तो आपने अभी तक समझ गया होगा कि पेपर वन किस प्रकार से होंगे। पेपर वन सात प्रश्न हिंदी लैंग्वेज से होंगे, सात प्रश्न इंग्लिश लैंग्वेज से होंगे। तो इसमें से पैसेज अनसीन पैसेज में तीस प्रश्न होंगे और ग्रामर से तीस प्रश्न होंगे, दोनों का सेम पैटर्न है। तो ये अनसीन पैसेज से तीस प्रश्न और ग्रामर से तीस प्रश्न। तो इसमें आपको, इस पेपर में आपको कुल तीस प्रतिशत अंक लाने होंगे। तो ये हो गया पेपर वन के बारे में। पेपर वन के मार्क्स मेधा सूची यानी मेरिट लिस्ट में काउंट नहीं किए जाएंगे, यह पेपर केवल क्वालिफाइंग होगा। आगे बात करते हैं पेपर टू की, जो कि एक काफ़ी इंपॉर्टेंट पेपर है इस परीक्षा को देखते हुए। पेपर टू क्षेत्रीय भाषा पर आधारित पेपर है। इसमें आपको ऑप्शन दिया गया है उर्दू, संथाली, बांग्ला, मुंडारी, हो, खरिया, कुड़ुख, कुरमाली, कोरठा, नागपुरी, पंचपरगनिया, उड़िया। इनमें से आपको किसी एक भाषा का चयन करना है जिससे कि 100 प्रश्न होंगे, यानी कि यह पेपर कुल 300 अंकों का होगा, 300 नंबर का होगा यह पेपर, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है। इसके अंकों को देखते हुए यह पेपर काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो इन सब जो भाषा दिए गए हैं ऑप्शन में, उसमें से किसी एक भाषा को चयन करना है जिससे 100 प्रश्न, 100 एमसीक्यू प्रश्न पूछे जाएंगे 300 अंकों का। इसका सिलेबस, हर एक भाषा का डिटेल सिलेबस दिया गया है। हम इसमें इस वीडियो में इस हर एक भाषा को एक एक करके तो डिस्कस नहीं कर सकते। अगर आपको किसी भाषा के सिलेबस को जानना है तो हमें कमेंट सेक्शन पर बता सकते हैं, हम उसके लिए सेपरेट वीडियो बना देंगे। तो आप यह पेपर के बारे में समझ गए। आपको ध्यान में रखना है कि पेपर टू और पेपर थ्री के नंबर मेरिट लिस्ट में जोड़े जाएंगे, इसलिए यह पेपर में ज़्यादा से ज़्यादा अंक लाना आपके लिए अनिवार्य होगा, तब जाके आपका मेरिट लिस्ट में नाम होगा और आप इस परीक्षा को उत्तीर्ण कर पाएंगे। तो पेपर टू के बारे में आपने जाना कि 300 अंकों का पेपर टू होगा, जिसमें कि 100 एमसीक्यू प्रश्न पूछे जाएंगे। आपके सामने इतनी भाषा का ऑप्शन है, जिसमें से आपको एक भाषा का चयन करना होगा। तो कमोवेश आप पेपर टू के बारे में समझ गए। चलिए पे, पेपर थ्री के समझते हैं। आगे देख रहे हैं हम पेपर थ्री के बारे में। तो पेपर थ्री सबसे पहले समझिए कि इसमें कुल डेढ़ सौ एम सी क्यू प्रश्न होंगे। डेढ़ सौ प्रश्न होंगे यानी कि 450 मार्क्स का यह पेपर होगा। 450 मार्क्स का पेपर थ्री होगा, 300 मार्क्स का पेपर टू था। पेपर टू 300 मार्क्स का था और ये 450 मार्क्स का है। तो इसमें आपका समान अध्ययन यानी कि जीके से आपको 30 प्रश्न देखने को मिलेगा। जीके से आपके 30 प्रश्न होंगे। जनरल साइंस से आपके 20 प्रश्न होंगे। जनरल साइंस से आपके 20 प्रश्न होंगे। जनरल मैथ यानी कि सामान्य गणित से आपका 20 प्रश्न होगा। मानसिक क्षमता की जांच यानी कि रीजनिंग से आपका 20 प्रश्न होगा। कंप्यूटर का ज्ञान यानी कि कंप्यूटर नॉलेज से आपका 20 प्रश्न का होगा और झारखंड रिलेटेड जीके से आपका 40 प्रश्न होंगे। तो आप देख सकते हैं सामान्य अध्ययन से 30 प्रश्न होंगे, सामान्य विज्ञान से 20 प्रश्न, सामान्य गणित से 20 प्रश्न, रीजनिंग से 20 प्रश्न, कंप्यूटर से 20 प्रश्न और झारखंड जीके से 40 प्रश्न। आपको एक बात बता दें कि पेपर टू और पेपर थ्री, पेपर टू जो कि कुल 300 अंकों का हो गया, पेपर थ्री जो कि कुल 450 अंकों का हो गया। इन दोनों पेपर में आपको 30 प्रतिशत अंक लाने अनिवार्य होंगे। मिनिमम 30 प्रतिशत अंक लाना होगा। अगर आप 30 प्रतिशत से कम किसी भी एक पेपर में ले आते हैं नंबर तो आप डिस्क्वालीफाई समझे जाएंगे। यानी कि मिनिमम क्वालिफिकेशन, मिनिमम ये क्वालिफाइंग पेपर नहीं है, ये मेरिट लिस्ट पे ऐड होने वाला पेपर है। यानी कि कुल 750 अंकों में मेरिट लिस्ट बनाया जाएगा। कुल सात सौ सात सौ पचास पचास अंक में मेरिट लिस्ट तैयार किया जाएगा। पर आपको दोनों सेपरेट दोनों पेपर में कम से कम 30 प्रतिशत अंक लाने होंगे, कम से कम 30 प्रतिशत अंक लाने होंगे। आप किसी भी पेपर में 30 प्रतिशत से अंक कम अंक लाते हैं तो भी आप डिस्क्वालीफाई समझे जाएंगे। तो मिनिमम अंक का भी प्रावधान रखा गया है, इसको भी आप ध्यान में रखेंगे। तो पेपर टू और पेपर थ्री मिला के 750 अंक हो जाएंगे, तो इसी से मेरिट लिस्ट तैयार किया जाएगा। उम्मीद है कि यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। तो पेपर थ्री के जो एक प्रत्येक सेक्शन है उसके डिटेल सिलेबस को देखेंगे। तो सबसे पहला सेक्शन है सामान्य अध्ययन, जिससे कि 30 प्रश्न देखने को मिलेगा। तो 30 प्रश्न, इसमें प्रश्नों का उपदेश अभ्यर्थी की सामान्य जानकारी तथा समाज में उसके अनुप्रयोग के संबंध में उसकी योग्यता की जांच करना होगा। यानी कि अभ्यर्थी के सामान्य जानकारी की जांच करना इसका मुख्य उद्देश्य है। वर्तमान घटनाओं और दिन प्रतिदिन की घटनाओं के सूक्ष्म अवलोकन तथा उसके प्रति वैज्ञानिक दृष्टिकोण जैसे मामलों की जानकारी जिसे कि किसी भी शिक्षित व्यक्ति से अपेक्षा की जाती है। यानी कि आपको इस पेपर में करंट से रिलेटेड टॉपिक से भी प्रश्न देखने को मिलेगा। इसमें झारखंड, भारत और पड़ोसी देश के संबंध में विशेष रूप से यथासंभव प्रश्न पूछे जा सकते हैं। यानी कि भारत और उसके पड़ोसी देश के साथ उसके संबंध पर प्रश्न पूछे जा सकते हैं। झारखंड से रिलेटेड भी प्रश्न पूछे जा सकते हैं। समसामयिकी विषय, वैज्ञानिक प्रगति, राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार, भारतीय भाषाएं, पुस्तक, लिपि, राजधानी, मुद्रा, खेल खिलाड़ी, महत्वपूर्ण घटनाएं पर प्रश्न आपको देखने को मिलेगा। इसके साथ ही भारतीय इतिहास, संस्कृति, भूगोल, पर्यावरण, आर्थिक परिदृश्य, स्वतंत्रता आंदोलन, भारतीय कृषि, प्राकृतिक संसाधनों की प्रमुख विशेषता एवं भारत का संविधान एवं राज्य व्यवस्था, देश की राजनीतिक प्रणाली, पंचायती राज, सामुदायिक विकास, पंचवर्षीय योजना, झारखंड राज्य की भौगोलिक स्थिति और राजनीतिक स्थिति की सामान्य जानकारी। तो कमोवेश कंप्लीट जीके को कवर करते हुए यह पेपर आपको दिख जाएगा। तो इस पेपर की तैयारी के लिए आप कोई भी एक अच्छे जीके बुक का सहारा ले सकते हैं। लूसेंट बुक का सहारा लिया जा सकता है इस पेपर की तैयारी के लिए, और साथ में आप करेंट अफेयर के लिए किसी भी अच्छे मैगजीन का सहारा ले सकते हैं। तो इस तीस नंबर की तैयारी के लिए लूसेंट आपके लिए ज़रूरी ज़रूरी बुक साबित होगा। तो चलिए अगले पार्ट को देखते हैं। अगला पार्ट देख सकते हैं सामान्य विज्ञान यानी कि जनरल साइंस। जनरल साइंस से बीस क्वेश्चन देखने को मिलेगा। जनरल साइंस से बीस प्रश्न होगा। इसमें लिखा गया है कि सामान्य विज्ञान के प्रश्न में दिन प्रतिदिन के अवलोकन एवं अनुभव पर आधारित विज्ञान की सामान्य समझ और परिबोध से संबंधित प्रश्न रहेंगे। जैसा कि एक सुशिक्षित व्यक्ति से जिसने किसी विज्ञान विषय पर विशेष अध्ययन नहीं किया हो अपेक्षित है। तो यहाँ पे अगर हम प्रीवियस ईयर के प्रश्नों पर नजर डालें तो इस पेपर, इस सेक्शन की तैयारी के लिए आप लूसेंट का साइंस, लूसेंट का जो साइंस बुक आता है उससे कर सकते हैं, या तो आप N C R T, N C E R T की क्लास नाइन और टेन के साइंस बुक से इसकी तैयारी कर सकते हैं। क्लास नाइन और टेन के साइंस बुक से इसकी तैयारी कर सकते हैं। एन सी ई आर टी से डायरेक्टली प्रश्न देखने को मिल जाते हैं JSSC की एग्जाम में। तो अगर आप जनरल साइंस के वीडियो जो कि हमारे चैनल पर उपलब्ध है, जो कि, कि पूरी तरह से एन सी ई आर टी पर आधारित है, अभी तक आपने नहीं देखा है तो आप जरूर देखें। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपकी सहूलियत के लिए हम लिंक प्रोवाइड कर देंगे। तो आप जनरल साइंस के वीडियो जो कि इस चैनल पर उपलब्ध है उसे जरूर देखें। काफ़ी अच्छे तरीके से उसे समझाया गया, आप देखेंगे, साइंस को अच्छे से समझेंगे और एग्जाम में भी आपके प्रश्न बनेंगे। तो आप वीडियो जरूर देखें। अगला सेक्शन है सामान्य गणित यानी कि जनरल मैथ्स। इस विषय में सामान्यतः अंक गणित, प्राथमिक बीज गणित, ज्योमेट्री, सामान्य त्रिकोणमिति, क्षेत्रमिति से संबंधित प्रश्न होंगे। इसमें मैट्रिक टेन कक्षा स्तर के प्रश्न रहेंगे। यहाँ पे तो लिखा हुआ है टेन कक्षा स्तर के प्रश्न, पर आपको इस पे विशेष तौर पे ध्यान देना कि आप एसएससी के प्रीवियस ईयर के प्रश्नों को बनाते हो, बना के चलिएगा, क्योंकि उस लेवल के प्रश्न आपको इसमें देखने को मिलता है। प्रश्न का लेवल अच्छा खासा होता है। तो इसमें commercial mathematics, algebra, geometry, trigonometry और मेंसुरेशन जैसे चैप्टर पर आपको विशेष तौर पर ध्यान देना है। नेक्स्ट सेक्शन देख सकते हैं, यहाँ पे है रीजनिंग का। इसमें शाब्दिक एवं गैर शाब्दिक दोनों प्रकार के प्रश्न रहेंगे। इस घटक में निम्न से संबंधित यथासंभव प्रश्न पूछे जा सकते हैं, जो कि यहाँ पे दिया गया है। इससे यथासंभव प्रश्न पूछे जा सकते हैं। सादृश्य, समानता एवं भिन्नता, स्थान कल्पना, समस्या समाधान, विश्लेषण, दृश्य स्मृति, विभेद, अवलोकन, संबंध, अवधारणा, अंक गणितीय तर्क शक्ति, अंक गणितीय संख्या श्रृंखला, कूटलेखन तथा कूट व्याख्या। तो रीजनिंग की तैयारी के लिए आप यूट्यूब का भी सहारा ले सकते हैं। यूट्यूब में काफ़ी अच्छे अच्छे वीडियो उपलब्ध है। साथ ही आप किसी अच्छे बुक का भी सहारा ले सकते हैं रीजनिंग की तैयारी के लिए और प्रीवियस ईयर के प्रश्नों के साथ अपनी तैयारी को पुख्ता कर सकते हैं। आगे बात करते हैं कंप्यूटर का मूलभूत ज्ञान। तो इसमें कंप्यूटर के विभिन्न उपकरणों, M S window operating system, M S office एवं एम एवं इंटरनेट संचालन की विधि की जानकारी से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे। यहाँ पे सामान्य यानी कि बेसिक कंप्यूटर नॉलेज से प्रश्न पूछे जाएंगे। यहाँ पे दिया गया है कि विभिन्न उपकरणों के मतलब जो डिफरेंट पार्ट होते हैं कंप्यूटर के, उससे प्रश्न पूछे जाएंगे। विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम से, एम एस विंडोज़ के ऑपरेटिंग सिस्टम से प्रश्न होंगे, एम एस ऑफिस से प्रश्न होंगे, एम एस ऑफिस में M S Word, M S Excel जो जितने भी एम एस ऑफिस के अंतर्गत आते हैं उससे प्रश्न होंगे, और इंटरनेट के देखिए इंटरनेट के संचालन से प्रश्न होंगे। तो आप इसके लिए किसी भी एक अच्छे कंप्यूटर के सिंपल बुक से तैयारी कर सकते हैं और प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन के माध्यम से अपनी तैयारी को पुख्ता कर सकते हैं। तो ये था कंप्यूटर से के सेक्शन का। आगे देखते हैं, आगे है झारखंड राज्य से संबंधित ज्ञान, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट सेक्शन होगा क्योंकि इससे 40 प्रश्न 40 क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, यानी 40 क्वेश्चन तो बोला जाए यानी कि 120 मार्क्स का ये सेक्शन होगा, जो कि एक काफ़ी महत्वपूर्ण सेक्शन होगा। झारखंड राज्य से संबंधित ज्ञान, तो झारखंड राज्य के भूगोल, इतिहास, सभ्यता, संस्कृति, भाषा, साहित्य, स्थान, खान खनिज, उद्योग, राष्ट्रीय आंदोलन में झारखंड का योगदान, विकास योजनाएं, खेल खिलाड़ी, व्यक्तित्व, नागरिक उपलब्धियां, राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय महत्व के विषय आदि, राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय महत्व को जिससे झारखंड से संबंधित विषय आदि आपको इससे झारखंड राज्य से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे। तो झारखंड से रिलेटेड जीके के लिए काफ़ी अच्छे अच्छे बुक बाजार में उपलब्ध हो चुके हैं। आप किसी एक बुक का सहारा लेकर अपनी तैयारी को पुख्ता कर सकते हैं। विशेष तौर पर ध्यान रखिएगा कि उस बुक में प्रीवियस ईयर प्रश्नों, प्रीवियस ईयर में जो प्रश्न आए हैं उसके जवाब उसको भी देखते चलिएगा। तो बाज़ार में काफ़ी अच्छे अच्छे बुक है, जैसे कि उड़ान हो गया, शिवांगन हो गए, तो ये सब बुक के द्वारा आप, आप तैयारी कर सकते हैं। तो ये हुआ पेपर थ्री के सेक्शन वाइज का भी डिटेल सिलेबस हमने देखा। तो अभी तक आपने पैटर्न और सिलेबस को डिटेल से समझा। अब आगे समझते हैं उसके बाद के प्रोसेस को। तो पेपर वन, पेपर टू और पेपर थ्री के एग्ज़ाम होने के बाद, जिसमें देखें कि पेपर वन में 120 प्रश्नों के लिए एग्जाम होगा, पेपर टू में 100 प्रश्नों के लिए एग्जाम होगा, पेपर थ्री में 150 प्रश्नों के लिए एग्जाम होगा। तो यह तो क्वालिफाइंग पेपर है, जिसमें अगर जो बच्चे जिनके 30% से अधिक अंक होंगे, ये 30% या उससे अधिक अंक होंगे, उनका पेपर टू और पेपर थ्री की जांच होगी। और पेपर टू और पेपर थ्री में जो कि 300 अंक और 450 अंक, कुल 750 अंकों में मेरिट लिस्ट तैयार किया जाएगा। तो 750 अंकों में कोटिवार मेरिट लिस्ट तैयार किया जाएगा और कोटिवार मेरिट लिस्ट तैयार करने के बाद अभ्यर्थियों को प्रमाण पत्रों के सत्यापन के लिए बुलाया जाएगा। प्रमाण पत्रों के सत्यापन के लिए बुलाया जाएगा।
उसके बाद आ, आ, उसके बाद कोटिवार देखिए नियुक्ति प्रक्रिया प्रारंभ की जाएगी। तो ये था पूरा तैयारी से लेकर सिलेक्शन तक का पूरा प्रोसेस। तो अपनी तैयारी को पुख्ता करने के लिए आपको पेपर टू और पेपर थ्री पर विशेष तौर पर ध्यान देना होगा और पेपर वन को हल्के में भी ना लें। अगर हिंदी ग्रामर या आइदर हिंदी ग्रामर या इंग्लिश ग्रामर में किसी एक सेक्शन को अच्छे से कर लें ताकि उसमें क्वालिफाई ना होने जैसी कोई शंका ना बचे। और पेपर टू और पेपर थ्री के लिए आप विशेष तौर पर तैयारी करें, खास करके पेपर टू जो कि एक इम्पोर्टेंट सेक्शन हो जाता है जिसमें कि तीन सौ अंकों का प्रश्न होगा और एक लैंग्वेज को तैयार करने पे आप तीस अंक सौ तीस तीन सौ अंकों के करीब जा सकते हैं। अगर तीन सौ अंक में आपका टू फिफ्टी अंक उसमें अगर सिक्योर होता है तो आपके सिलेक्शन के चांस काफ़ी बढ़ जाते हैं। और चार सौ पचास अंकों में अगर आप थ्री फिफ्टी प्लस कर जाते हैं तो इतना मैक्सिमम अगर आप कर जाते हैं तो आपके सिलेक्शन के पूरे चांस बनते हैं। तो ये थी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। आपको हमारे चैनल में विभिन्न सेक्शनों के वीडियोस उपलब्ध होंगे। मैथ के जे और जनरल साइंस के वीडियो आपको हमारे चैनल में मिल जाया करेंगे, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। इसलिए आप हमारे चैनल से जुड़े और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी के साथ। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।